हेलो गाइस, मैं खुशरू आपका स्वागत करती हूँ the news talk में। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि करोड़ों के बंगले में तो रहती है, पर वो आज भी लगाती है रोड पे ठेला। इस मेहनत की वजह जान के आपकी आंखों से जरूर आंसू आ जाएंगे। मेरे साथ बने रहिए इसकी वजह जानने के लिए। पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए जरूर जाइए और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हुए भी जरूर जाइए। तो शुरू करते हैं आज की न्यूज। वक्त वो बला है कि कभी कभार खुशियां जब आई होती है तब वक्त की चोट इतनी जोर से लगती है कि उस खुशियों को तहस नहस कर देती है। हम आज बात कर रही हैं एक Urvashi, एक ऐसी लेडी की जिन्होंने मेहनत के साथ साथ इतना सब चीजें की। उनका ये वक्त अभी जैसा चल रहा है अभी खुशियों का ही है, पर बीच में कुछ ऐसी चीज हो गई थी कि उनको ये सब चीजें करनी पड़ गई। वो करोड़ों के एक बंगले में रहती हैं, पर वो ठेले पे काम करती हैं, वो ठेला रोड पे लगाती हैं और उसी में काम करती हैं। अभी आप इसके पीछे की इस मेहनत की वजह जानना जरूर चाहेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि Urvashi पहले से ऐसी नहीं थी। उसका करोड़ों का बंगला है, अच्छे से पढ़ाई की, उसके माता पिता भी अच्छे थे। अचानक से ही उनके माता पिता के एक कार एक्सीडेंट में आ, कार एक्सीडेंट हुआ। उसके बाद उनकी काफी ज्यादा तबीयत खराब हो गई, ट्रीटमेंट के लिए काफी ज्यादा खर्च हो रहा था और ट्रीटमेंट कैसे ना कैसे करके करवाए गए। जितना भी पैसा था, जितना भी सब चीजें था, बेच बेच के सब चीजें करवा रहे थे। उसी दौरान उसी बीच में उनके जो पति थे, जिनकी शादी हो चुकी थी, उनके पति भी बीमार पड़ गए और इसी बीच में उनके ऊपर एक दुख का ऐसा पहाड़ टूटा कि सबसे पहले तो उनके माता पिता की मृत्यु हो गई, दवाइयां चलते चलते, ट्रीटमेंट चलते चलते, और उसी दौरान ही पति भी ऐसी हालत में पड़ा था कि उनको उससे भी काफी ज्यादा डर लगने लग गया। उनके पास कुछ भी ऐसा चीज नहीं थी कि वो एटलीस्ट सब चीजें कर पाए या अपने पति का ध्यान रखे या वो बाहर जाके जॉब करे, ये सब चीजें नहीं कर पा रही थी। उन्होंने स्टार्टिंग में पहले अपने घर में ट्यूशन लेना शुरू किया और ट्यूशन से भी इतना गुजारा नहीं हुआ। उन्होंने बाहर भी जॉब करनी शुरू कर दी, कैसे ना कैसे करके मैनेज किया Urvashi ने, पर फिर भी कुछ नहीं हुआ। आखिरकार उन्होंने सोचा कि मुझे कुछ ना कुछ ऐसा सब चीजें करनी चाहिए जहां पर मैं अपने बच्चों की परवरिश भी अच्छे से कर पाऊं। तो उन्होंने सोचा कि जो उनके हाथ का खाना है वो हर एक लोगों को पसंद आता है। जब भी कोई आता है उनके हाथों की तारीफ बहुत ज्यादा की जाती है कि क्यों ना मैं इतना बड़ा नहीं तो मैं छोटा सा ठेला खोल दूं तो कि उससे लोग खाना खाएं और मुझे आमदन हो, क्योंकि मैं अपने बच्चों को पढ़ा पाऊं, अपने बच्चे अपने पति को अच्छे से ट्रीटमेंट दे पाऊं। तभी से इन्होंने सोचा है और अब तक ये ठेले पे खाना बनाती हैं और वहां पर लोग आके खाना खाते हैं और इनके खाने की बहुत ज्यादा तारीफ होती है। और उसी दौरान ही इनको दो से तीन हजार रुपए डेली का इनको आमदन हो जाती है, जिससे इनका घर और इनके दवा इनके पति की दवाइयां और इनके बच्चों की परवरिश बहुत ही अच्छे से चल पा रही है। कौन बोलता है कि जो महिलाएं होती है, जो लड़कियां होती है, वो बहुत ज्यादा कमजोर होती है? मुझे नहीं लगता कि लड़कियां कमजोर होती है, मुझे लगता है कि लड़कियां बहुत ज्यादा ब्रेव होती हैं। वो ऐसी मुश्किलों में ऐसी ऐसी सब चीजें कर जाती है कि कोई और नहीं कर सकता है। जैसे कि यहाँ पर Urvashi इतनी मुश्किल में फंसी हुई थी, अकेली औरत खड़ी थी, पर उसने हार नहीं मानी। आज वो अगर वो इतना सब चीज सोच लेती कि वो इतने बड़े बंगले में रहती है तो मेरी इज्जत क्या रहेगी, तो वो शायद वो कभी कुछ नहीं कर पाती। उसने ये सब चीजें सोची नहीं, इतने बड़े बंगले से निकल के भी उसने गरीबों के जैसा ठेला लगाया और आज बहुत ज्यादा खुश है और उसकी मिसाल अभी दी जा रही है। अगर वो ये सब चीजें नहीं करती तो वो किसी के लिए मिसाल नहीं बन पाती। तो क्या बोलते हैं आप Urvashi के लिए? ऐसी कभी आपने मेहनती और देखी है जो इतना ज्यादा मेहनत करती हो? क्योंकि मेहनत करना बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है, दिल में बहुत ज्यादा खुशी मिलती है। अगर आप लोगों को भी मेहनत करके खुशी मिलती है और आपने कभी किसी महिला को इतना ज्यादा मेहनत करते हुए देखा है, उनकी लाइफ में बहुत ज्यादा संघर्ष करते हुए देखा है, प्लीज आपके लिए कमेंट बॉक्स खाली पड़ा है, कमेंट जरूर करते हुए जाइए दो लाइन और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हुए जरूर जाइए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत, बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।